दोस्तों, अगर आप लोग एक Pf मेंबर है और आप लोगों का भी Pf में पैसा जमा हो रहा है तो दोस्तों यह वीडियो आप सभी Pf मेंबरों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, अगर आप लोगों का Pf का पैसा कट रहा है तो आज नहीं कल आप लोगों को निकालना भी है। तो निकालने का क्या नियम है, कब और कितना पैसा आप EPFO से निकाल सकते हैं, पूरी जानकारी आप लोगों को डिटेल में इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो बिना स्किप के video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर दोस्तों आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी हम EPFO से रिलेटेड कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि Pf अकाउंट में कब, कितना और कौन सा अमाउंट निकाल सकते हैं। तो इसे जानने के लिए दोस्तों हमें EPFO के पासबुक वाले पोर्टल पर जाना होगा और वहां पर मैं आपको अच्छी तरह से समझा दूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों ई पासबुक का ऑप्शन दिया गया, इस पर क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों हम ई पासबुक वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, हमें रिडायरेक्ट करता है Pf के पासबुक वाले पोर्टल पर। अब दोस्तों यहाँ पे अपना UAN number डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा डालेंगे, साइन इन कर लेंगे। तो दोस्तों हम EPFO के पासबुक वाले पोर्टल पर आ चुके हैं और यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा है, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे पासबुक दिया गया है, पासबुक पे क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारे सामने पासबुक कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन तरह का शेयर हमारे Pf अकाउंट में जमा किया जाता है। पहला होता है Employee शेयर, जो कि हमारा खुद का पैसा होता है, जो हमारे सैलरी में से बारह परसेंट काट के जमा किया जाता है। उसके बाद दूसरा होता है Employer शेयर और तीसरा होता है पेंशन शेयर, जो बारह परसेंट हमारे सैलरी में से काटा जाता है, इतना ही पैसा हमारी कंपनी द्वारा भी जमा किया जाता है। तो कंपनी जो बारह परसेंट जमा करती है उसमें से eight point three three percent pension में जमा किया जाता है और three point six seven percent जो है Employer शेयर में जमा किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों चलिए बात करते हैं कि हम कब और कितना पैसा किससे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप नौकरी कर रहे हैं, नौकरी करते हुए अचानक से आप लोगों को पैसे की आवश्यकता हो गया है और आप लोग Pf का पैसा निकालना चाहते हैं तो एडवांस के रूप में आप फॉर्म भर सकते हैं। एडवांस के रूप में आप फॉर्म भर के अपना Pf का पैसा निकाल सकते हैं। जो दोस्तों एडवांस के रूप में जो आप फॉर्म भरेंगे वो यहाँ पे Employee शेयर जो दिया गया है, यानी कि हमारा जो पैसा है उसका बारह परसेंट जो जमा होता है, हमारी सैलरी का जो बारह परसेंट कट के जमा होता है उसी में से ही निकलेगा, जो एडवांस निकलेगा उसी में से निकलेगा। और ये पैसा हम कभी भी निकाल सकते हैं, चाहे हमें नौकरी करते एक महीना हुआ हो या दो महीना हुआ हो, कभी भी हम एडवांस के रूप में Pf का पैसा निकाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है Employer शेयर। दोस्तों आपको बता दें कि अभी कुछ समय पहले जब कोविड नाइन्टीन का ऑप्शन था, पारा था कोविड नाइन्टीन वाला, उस पारा के तहत अगर आप Pf का पैसा एडवांस के रूप में विड्रॉवल करते थे तो उसमें आपका Employer शेयर प्लस में Employer शेयर दोनों में से ही एडवांस के रूप में Pf का पैसा दिया जाता था सत्तर परसेंट तक।
अब दोस्तों उस ऑप्शन को बंद कर दिया गया है। अब अगर आप PF का पैसा विड्रॉवल करते हैं तो इलनेस पारा के तहत करते हैं, तो इलनेस पारा के तहत अगर PF का पैसा विड्रॉवल करते हैं तो Employer शेयर ही निकलता है। बाई चांस ही जो है Employer शेयर कभी बाई चांस ही जो इसमें से कुछ परसेंट दे दिया जाता है, नहीं तो इसमें से ना के बराबर ही निकलता है। उसके बाद आता है दोस्तों पेंशन शेयर। तो दोस्तों पेंशन शेयर जो होता है उसमें आप लोगों का क्या होता है कि जब आप किसी कंपनी में काम पर लगते हैं तो वहाँ पे आप लोगों का जितना कटता है उतना कंपनी में जमा करती है। तो कंपनी का जो eight point three three percent यानी कि पेंशन शेयर जो होता है वो पेंशन का पैसा आप तब निकाल सकते हैं जब आप किसी कंपनी में कम से कम छः महीना आपने काम किया हो। अगर छः महीना से एक दिन भी कम काम किया होगा तो ये पेंशन का पैसा आपको नहीं मिलेगा, और नौ साल छः महीना से अगर ज़्यादा काम कर दिया है तब भी आप लोगों को पेंशन का पैसा नहीं मिलेगा। अगर आप पेंशन का पैसा विड्रॉवल करना चाहते हैं तो आपकी सर्विस छः महीना से ज़्यादा होना चाहिए और नौ साल छः महीना से कम होने की होनी चाहिए, तभी आप पेंशन का पैसा निकाल पाएंगे। नौ साल छः महीना जैसे आप क्रॉस करेंगे आपका पेंशन लागू हो जाएगा और ये पेंशन का पैसा आपको अट्ठावन साल के बाद पेंशन के रूप में दिया जाएगा। यहाँ तक दोस्तों आपको समझ में आ गया। आप दोस्तों फुल एंड फाइनल विड्रॉवल में आप लोग कौन सा अमाउंट निकलता है। दोस्तों PF का जब पूरा पैसा आप निकालते हैं तो उसमें Employer शेयर प्लस में Employer शेयर प्लस में पेंशन का पैसा निकलता है, क्योंकि उस जब PF का फुल एंड फाइनल विड्रॉवल करते हैं तो आप दो तरह का फॉर्म भरते हैं। पहला फॉर्म भरते हैं फॉर्म नाइन्टी और दूसरा फॉर्म भरते हैं टेन सी। पहला फॉर्म जो नाइन्टी होता है उसमें Employer शेयर और Employer शेयर दोनों का फॉर्म होता है फॉर्म नाइन्टी, और पेंशन शेयर जो होता है वो टेन सी फॉर्म भरा जाता है पेंशन शेयर के लिए। तो इस तरह से आप अपना जो है PF का पैसा विड्रॉवल करते हैं। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।